सद्गुरू, ये सवाल कमांडर अभिलाश टोमी पूछना चाते हैं वो भारतिय नौसेना के अफसर हैं वे पहले भारतिय हैं जिन्होंने बिना रुके, बिना किसी की मदद के अकेली ही समुद्र में पाल की नाउ से प्रिस्वी का चक्कर लगाया वे ईशा के साधक भी हैं, जिन्होंने अपने सफर के दौरान नाउ पर हर दिन शांभवी का अभ्यास किया अरे आप सबको इनसे प्रेणा लेनी चाहिए तो दो सवाल है, पहला है, सद्गुरू, मैंने आपका एक प्रवचन सुना था जिसमें आपने कहा था कि पूरे दिन ज्यादा पानी पीते रहना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता पर अगर आप पानी ना पिएं और कई दिनों तक आपको प्यास भी न लगे, तो क्या ये समान्य है? और दूसरा सवाल है, जिस तरह से सूरज और चांद समुद्र के पानी पर असर डालते हैं और ज्वार भाटा बनाते हैं, उसी तरह क्या वो इंसान और जानवरों के शरीर पर भी असर डालते हैं? पानी ना पीने की बात करें, तो ऐसा अभिलाश के साथ हुआ होगा, जब वो समुद्र पर थे, मैं चाहता हूँ कि आप ये समझे, समुद्र में दो या तीन महिने तक अकेले रहना, एक इंसान की नाव हो, तो आपको आसपास की चीजों के साथ कई तरीकों से वाकई तालमेल में होना होगा, कुछ तरीके आप तर्क से समझ सकते हैं और कई तरीके जो कोई नहीं समझता, पर वो जानते हैं कि ये ऐसे काम करता है, कोई भी व्यक्ती जो लंबे समय तक समुद्र में रहा है, वो ये समझता है, कोई भी व्यक्ती जो काफी समय से हवाई जहाज उड़ा रहा है, वो हव और उसके बहाव की एक निश्चित समझ रखता है ये सारा ग्यान वैग्यानिक नहीं होता और नहीं ये बौधिक रूप से सही होता है लेकिन वो बस जानते हैं कि ये ऐसे होता है और वो हमेशा वैसे ही काम करता है ये ऐसा ही है जैसे पानी के हर जीव को वो चीज़ें पता होती हैं जो किसी नौसेना के ओफिसर को पता नहीं होती एक डॉल्फिन या वेल या शार समुद्र और पानी और उसके बरताफ के बारे में जो चीज़ें जानती हैं वो दुनिया का कोई समुद्र विज्ञानी नहीं जानता क्योंकि ये समझ बौधिक नहीं है वो खुद उसका हिस्सा है तो एक तरह से जब कोई बिना किसी इंजन की पाल की नाव में अकेले ही दुनिया का चक्कर लगाना चाहता है तो जाहिर है कि आपको आसपास के पानी के साथ तालमेल में आना होगा वरना आप यह नहीं कर पाएंगे पहले तो आप इसे मानसिक तोर पर सेहन नहीं कर पाएंगे शरीर के कर पाने की बात भूल जाएए मानसिक तोर पर ही आप उसे सेहन नहीं कर पाएंगे जब तक कि आपके और पानी के बीच एक खास जुडावना हो तो जब आप ऐसी स्थिती में होते हैं खास कर जब समुद्र में होते हैं तब ज्यादतर धूप में रहते हैं जब आप वैसे हालात में होते हैं तब तुअचा की श्वसन प्रक्रिया काफी बढ़ जाती है और आप पानी के सतह पर हैं तो स्वाभाविक रूप से उमस होगी, आपके अंदर पानी जाता रहता है, आपके मुझ से नहीं, लेकिन आप लगातार पानी अंदर लेते हैं, अगर आप इसे जांचना चाहें, तो अपना वजन मापिए, एक बात टब में आदे घंटे तक बैठ जाईए, और फिर अपन वजन मापिए, आपका वजन कुछ ग्राम ज्यादा होगा, क्योंकि शरीर पानी सोख लेगा, तो, मुझे एक चुटकुला याद आगया, मैं उसे छोड़ देता हूँ, तो, ये शरीर पानी सोखता है, या तो संपर्क में आने पर, या हवा में मौजूद नमी से, तो, दो इंसानों में ये शम्ता एक जैसी होना जरूरी नहीं है, हो सकता है, एक व्यक्ती दूसरे के मुकाबले ये ज्यादा तेजी से कर रहा हो, और, आप मैंसे जो लोग सिर से पाव तक क्रीम लगाए रहते हैं, आपको ये पता होना चाहिए, कि कई मायनों में, आप अ जब वो सांस नहीं लेती, तो उसका संपर्क हवा और पानी और आपके आसपास की दुनिया से, आपकी सामान ने समवेदन शीलता कम हो जाएगी, आपका स्नायू तंत्र या आपका नर्वस सिस्टम अपनी संवेदन शीलता खो देगा, क्योंकि सबसे बाहरी संपर्क को काम कर रही है, मैंने सुना है, भालू भी फेस्बुक पर जा रहे हैं, तो वो अलग बात है, पर आपकी पानी की जरूरत में शायद जबरदस्त कमी आई होगी, क्योंकि नमी के हालातों से और उस तथ्थो के प्रती आपके खुलेपन से ऐसा हुआ होगा, और अगर आपको प्यास न लगे, और तब आप पानी न पियें, तो कुछ नहीं होगा, आप ठीक रहेंगे, सिर्फ अमेरिका में पानी पिये बिना आप मर जाएंगे, कहीं और लोग बेवजय पानी नहीं पीते, जब वो प्यासे होते हैं तब पानी पीते हैं, वरना वो पेचने वालों ने उनको यकीन दिलाया है, कि उन्हें बहुत पानी पीना चाहिए, ज्यादा पानी पीना, खास कर अगर थोड़ा थोड़ा पिया जाए, तो शरीर उसे सोक लेता है, जिससे सोडियम कस्तर, जो बहुत नाजुब धंग से संतुलित रहता है, गिर जाता है, बाकी शरीर पर भी असर होता है, पर वो उतना नज़र नहीं आता, लेकिन दिमाग में सोडियम कस्तर गिरने से मस्तेश्क में सूजन आ जाएगी, इसका मतलब यह नहीं कि दिमाग बढ़ा हो रहा है, शूजन का मतलब है कि ये एक तरह की बीमारी है, ठीक, दिमाग बढ़ नहीं होता, बल्कि ये सूच जाता है, क्योंकि सोडियम की कमी है, क्योंकि पर्याप्त सोडियम नहीं है, इसलिए संतुलन बनाने के लिए जरूरी सोडियम पहुंचाने के लिए दिमाग में ज्यादा पानी चला जाता है, आपके दिमाग में ज्यादा पानी का मतलब है कि मानसे का संतुलन आ जाएंगे अगर आप पानी को वाकई सोखने दें तो देखे अगर आप एक बार में ही काफी पानी पी लें तो शरीर तय करेगा कि कितना सोखना है, कितना फैकना है लेकिन अगर आप दिन भर थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहते हैं तो शरीर थोड़ा धोका खा जाता है, और जितना इसे चाहिए, उससे ज्यादा पानी सोक लेता है, लेकिन मान लीजे कि अभी आप दो लीटर पानी पीते हैं, तो ये पूरा का पूरा आपके सिस्टम में नहीं जाएगा, जितना जरूरत है उतना वो ले लेगा, बाकी बाह करना अच्छा है, पानी की बोतलें बनाने वाली कंपनियां आपको यही बता रही है, ठीक है, जब आपको प्यास लगे तब पानी पीना चाहिए, बस ये पक्का करने के लिए, कि आप परियाप्त पानी पी रहे हैं, जितनी आपको वाकई जरूरत है, उससे 10 प्रतिशत ज जो दिन के हर मिनिट अपने साथ बोतल रखते हैं, तब थोड़ा ज्यादा पानी पीना अच्छा होता है, ताकि जब जरूरत हो, तब पानी मिलने से पहले आपके पास थोड़ा समय हो, ताकि ये आपात स्थिती न बन जाए, जब आपको पानी की जरूरत हो, आप प्यासे हों पर पानी न पियें, तो सिस्टम को नुकसान पहुँचेगा. मैं तो कहूंगा, ये बहस का बड़ा मुद्दा हो सकता है. मेडिकल क्षेत्र के लोग इसका जरूर विरोध करेंगे, लेकिन शायद 20 या 30 साल में वो इसी नतीजे पर आ जाएंगे. मेरे मुताबिक, अगर हर कोई पर्याप्त मात्रा में अच्छा पानी पीता है, तो दुनिया में दिल के दौरे 50 प्रतिशत कम हो जाएंगे. जब पानी की जरूरी मात्रा सिस्टम में न हो, तो दिल को बहुत नुकसान पहुँचता है. लेकिन पानी से मेरा मतलब बस पीने वाले पानी से नहीं है. आपको ऐसा भोजन करना चाहिए, जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा हो. अगर आप एक फल खाते हैं, तो उसमें लगभग 90 फी सदी पानी होता है. सबजियों और दूसरी चीजों में 70 फी सदी से ज्यादा पानी होता है. जो भोजन आप करें, उसमें पानी की मात्रा कम से कम 70 फी सदी होनी चाहिए. पर दुनिया के इस हिस्से में, अब ये बदल रहा है. लोग इन चीजों के बारे में ज्यादा जागरूख हो रहे हैं, वरना दुनिया के इस हिस्से में, लोग जो खाते हैं, वो बहुत सूखा खाना होता है. यहाँ पर हर चीज आम तोर पर सूखी है. सिर्फ अभी, मेरे विचार से 25 साल पहले तक, दुनिया के इस हिस्से में, लोग मुश्किल से कोई सबजी खाते थे. शाकाहरी पिटते थे, सडकों पर. हाँ, शाकाहरी होना गुनाह था, क्योंकि वो सोचते थे, आप अजीब हैं. तो, आप बहुत कम पानी वाला खाना खाते हैं, और वो अंदर जाकर, कॉंक्रीट की तरह आपके पेट में जम जाता है. अब आप पानी पीते जाएए, पीते जाएए, उसका कोई फायदा नहीं होगा. आपको ज्यादा पानी वाला भोजन खाना चाहिए. आपके खाने में मौजूद पानी का स्तर, कम से कम आपके शरीर के पानी के स्तर जितना जरूर होना चाहिए. तो आप जो भी भोजन खाए, उसमें पानी की मात्रा कम से कम 70 फी सदी होनी चाहिए. तो इसलिए फल और सबजियों को आपके भोजन का हिस्सा जरूर होना चाहिए ताकि पानी हो, आप ब्रेड खाते हैं मैं ठीक से नहीं जानता, शायद इसमें 20 या 25 फिस सदिया उससे भी कम पानी होगा जो ब्रेड के प्रकार पर निर्भर करता है अगर आप मीट खाते हैं, तो उसमें पानी की मातरा बहुत ही कम होती है पके हुए मीट में पानी की मातरा बहुत कम होती है तो ब्रेड और मीट खाने पर आपके साथ गंभीर मुद्दे होंगे और मैं आपको बता रहा हूँ, डॉक्टरों को लगेगा कि मुझे यहां पानी की जरूरत है लेकिन 20 या 30 साल में या जितने भी समय में वो इसी नतीजे पर आएंगे मैं बता रहा हूँ कि अगर लोग ज्यादा पानी वाले भूजन खाने लगें तो दुनिया में दिल की बीमारी से होने वाली मौतें 50% कम हो जाएंगी दिल के दौरे से लोग नहीं मरेंगे दिल के दौरे से लोगों के मरने का एक कारण है बहुत कम पानी की मात्रा वाला भूजन तो लोग पूछते हैं दूसरे देशों का क्या भारत में लोग क्यों मरते हैं वहाँ भी ऐसा ही हुआ है, जो पारंपरिक भोजन होता था और जो वो आज खा रहे हैं, एक जवरदस्त बदलावाया है, क्योंकि वो भी व्यापारिक ताकतों की सुन रहे हैं, जो उने बताती हैं कि क्या खाना चाहिए, वो अपने शरीर के नहीं सुनते, वो विग्यापनो करता है कि खाना क्या है, ना कि आपका शरीर, तो कुछ निश्चित स्थितियों में पानी न पीने से चलेगा, लेकिन अगर आपको प्यास लगे तब पानी पीना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है कि जब आपको प्यास लगे, तब आप पानी पीएं, क्योंकि शरीर का जब वो प्यास का इशारा देता है तो आपको 20 मिनिट में या ज्यादा से ज्यादा आदे घंटे के भीतर भरपूर पानी पीना चाहिए अगर आप पर्याप्त पानी पी लेते हैं तो शरीर तै कर लेगा कि कितना लेना है और कितना फेकना है दूसरा सवाल क्या था? सूरज और चांद किस तरह से अपना असा है? ओ, सूरज और चांद दोनों के गुरुत्वाकर्शन का और उनके कमपन का भी पानी पर असर पड़ता है ज्यादतर लोगों को सिर्फ गुरुत्वाकर्शन का असर ही नजर आता है क्योंकि वरना अभिलाश जैसे नाविक नाव नहीं चला पाएंगे वो छोटी नाव कभी भी चल सकती है पर अगर आपके पास बड़ा जहास है तो आप बिना लहरों के यात्रा नहीं कर सकते हैं आप बिना लहरों के बंदरगा से नहीं निकल सकते हैं पुराने समय से ही नाविक हमेशा लहरों का इंतजार करते आए हैं बिना लेहरों के जल यात्रा का कोई सवाल ही नहीं है, बिना लेहर की मदद के, तो ये समझना कि कब लेहर उठेगी, कब गिरेगी, बहुत महत्वपून था, आम तोर पर अगर इसे बहुत सरल तरीके से कहें, देखिए, ये वही गुरुत्वाकर्शन है, जो पृत्वी और चांद को चला रहा है, पर धूरी पर घूमने का अपकेंद्री बल और गुरुत्वाकर्शन बल किसी तरह से इतनी सटीकता से संतुलित है कि वो टिके हुए हैं, एक साथ, लेकिन असल में सेंटर ओफ मास एक ही जगा पर होता है, ये दो जगाओं पर नहीं होता, तो एक गुरुत्वाकर्शन दो चीजों को दो खगोली पिंडों को चला रहा है, आपको पता है, पृत्वी भी एक खगोली पिंड है, ये एक स्वर्गिक लोग है, आप स्वर्ग में हैं, आप असली चीज भूल रहे हैं, अगर आप मंगल ग्रह पर खड़े हों, तो पृत्वी स्वर्ग जैसी नजर आईगी या नहीं, ये एक स्वर्गिक लोग है, और बेशक ये इस सिस्टम में सबसे अच्छा ग्रह है, कम से कम इस सौर मंडल में, निश्चत तोर पर ये इस सौर मंडल का स्वर्ग है, है ना, ठीक है, हम इस सब अरबात कर रहे हैं, वो अलग बात है, पर ये खुद को ठीक कर सकती है, अगर हम गायब हो जाएं, तो ये खुद को अच्छे से ठीक कर लेगी, अगर पचास साटफी सदी लोग यहां से कहीं गायब हो जाएं, मान लीजिए, वो मंगल ग्रह पर चले जा आप जानते हैं, आप सब पानी की बोतले ही हैं, आप उनसे थोड़ी ज़्यादा हैं, लेकिन ये एक जलाशे है, है ना, सत्तर फी सदी पानी, बस हिला कर देखिए, तो, 730 करोड लोग, मान लीजिये, ओसतन सब का वजन 60 किलो है, मैं यहाँ भारी भर कम वजनी लोगों को नहीं गिन रहा हूँ, लेकिन, मान लीजिये, कि ओसतन सब का वजन 60 किलो है, और इस 60 में से कम से कम 40 किलो पानी है, इसका मतलब है कि हर इनसान अपने शरीर में 40 लीटर पानी लिए घूम रहा है, 40 गुना, 730 करोड़, कितने लीटर हुआ, यह लगबख खुद एक महासागर हो गया, तो पानी कहां गया, यह पूरा यहीं है, यह इस वातवरन को छोड़ कर कभी नहीं गया, पानी की जो मात्रा करोड़ों साल पहले यहां थी, वो अब भी यहीं है, लेकिन वो बस बेकार बोतलों में भरा हुआ है, तो सूरज और चांद का असर, गुरुत्व का असर तो नजर आता है, लेकिन कमपन का असर ज्यादतर लोगों को महसूस नहीं होता, लेकिन पूर्वी सबहताओं ने इसे एक जबरदस्ट संभावना की तरह देखा, और पूर्णिमा और अमावस्या का कैसे इस्तिमाल करना है, ये खुद में एक पूरी प्रक्रिया है, शायद आपको पता हो कि अंग्रेजों के भारत आने से पहले, पूर्णिमा या पूरे चांद का मतलब था तीन दिन की छुट्टी, अमावस्या का मतलब था दो दिन की छुट्टी, तो महिने में कुल पांच दिन की छुट्टियां होती थी, कोई संडे मंडे और ऐसी चीजे नहीं थी, सिर्फ चांद को देख कर, क्योंकि ये कोई गणित की गणना नहीं है, ये जीवन से संबंधित चीज है, जो हो रही है, जो भी चांद के या सूरज के साथ होता है, जो भी पृत्वी के साथ होता है, वो हमारे साथ भी होता है, और उससे तालमेल बनाने के लिए, आपको उन दिनों पर काम नहीं करना चाहिए, उन दिनों का इस्तिमाल, आप खुद को स्थिर और संतुलित करने के लिए, खुद को उची संभावनाओं तक उठाने के लिए करते थे, और दूसरे दिनों पर काम करते थे, तो ये दो दिन या इनके बीच भी, चांद की अलग-अलग कलाओं में, अलग-अलग तरह का असर होता है, आम तोर पर पानी में लहरें उठने या ज़वार पर ध्यान दिया जाता है, मान लीजिए, कल जवार साड़े नौ बजे था, कल वो साड़े नौ बजे शुरू हुआ था, आज वो दस बचकर बीस मिनिट पर शुरू होगा, क्योंकि चांद और प्रित्वी के काम करने में, पचास मिनिट का अंतर रहता है, ये 24 घंटे में करती है, और वो 24 घंटे और 50 मिनिट में करता है, तो जवार की लहर आने के समय में, एक दिन से अगले दिन के बीच में लगभग 48 से 50 मिनिट का फर्क होता है, तो जब आप इस पर गौर करते हैं, तो हर महिने इस चक्र की गिंती करना बहुत जटल काम हो जाता है, हालकि आज ये सब सैटलाइट के जर्ये डिजिटल तरीके से किया जा रहा है, वरना एक नाविक को अपने दिमाग में बहुत जटल चीजे रखनी पड़ती हैं, कि ये सब कैसे होता है, क्योंकि अगर आप ये नहीं जानते, तो आप जिन्दा नहीं रह पाएंगे, समुद्र का लगभग हर जीव ये बहुत अच्छे से जानता है, दूर उड़कर जाने वाले पक्षियों को भी ये अच्छे से पता होता है, और कुछ अनूठी जानकारियां हैं उन पक्षियों के बारे में, जो किसी खास मौसम में कहीं जाते और लौट कर आते हैं, कि आखिर वो इस पूरी यात्रा प्रक्रिया को कैसे करते हैं, चान्द के गुरुत्वाकर्शन बल का असर उड़ने वाली चीजों पर भी पड़ता है, खास कर जब आप अपने पंग खिला कर अपनी ताकत से उड़ रहे हों, गुरुत्वाकर्शन और कमपन में होने वाले जरा से बदलाव भी उनको प्रभावित करते हैं, वो इसे कैसे संभालते हैं, कैसे वो इससे गुजरते हैं, ये बहुत दिल्चस बात है, ना सिर्फ पक्षी बल की कीडे भी, क्योंकि दक्षिन भारत की ड्रैगन फ्लाई हर साल पूर्वी अफ्रीका की यातरा करती है और लौट आती है, ये आपको कैसा लगा, सफारी, इतनी सी ड्रैगन फ्लाई, वो हर साल इतनी दूर पूर्वी अफ्रीका उड़कर जाती है, वहाँ प्रजनन करती है, और वहाँ अपनी तादा तीन से चार गुना बढ़ा कर भारत वापस लौट आती है, और उन्हें रास्ता मालूम है, वो कभी रास्ता नहीं भटकती, वो हर बार इतनी दूर जाती हैं और लौट आती है, लेकिन अब बड़े बड़े जहाजों और एरप्लेन का आना जाना उनको परिशान कर रहा है, और उन्हें से कई अपना रास्ता भटक रही हैं, क्योंकि कमपन बदल गए हैं, एक बड़ा जेट प्लेन गुजरता है और ये उनकी दिशाग्यान की ख्रमता को पूरी तरह से अस्त व्यस्त और उलज्जा देता है, मेरे ख्याल से ये हर जीव के साथ हो रहा है, इनसानों के साथ भी, कि हम जो स्वाभाविक रूप से कर पाते थे, वो ख्रमता खत्म होती जा रही है, क्योंकि बहुत सारी मशीने हैं और हमारे आसपस बहुत ज्यादा कमपन हो रहे हैं, तो समवेदन शीलता कम होती चली जा क्योंकि हमारी रिड़ खड़ी हुई है, अगर हम ऐसे होते तो वो हमें उस हद तक प्रभावित नहीं करते, क्योंकि हम ऐसे हैं, हम खड़ी हुई बोतले हैं, उसकी वज़य से खेचाफ ज्यादा लगता है, और पानी का उठना हमको काफी ज्यादा प्रभावित करता है, ह चांद से या चांद की स्थिती से या चांद के गुरुत्वी असर से मांसे का संतुलन या सिर्दर्द या कोई दूसरी समस्या नहीं होती ये सिर्फ बढ़ाा देता है ये उस दिन आपको सिर्फ उंचा उठाता है क्योंकि दिमाग पर दबाव ज्यादा हो जाता है दिमाग में तरल प्रवाह बढ़ जाता है अगर आप प्रेम मैं हैं तो आप काफी ज्यादा प्रेम मैं बन जाएंगे अगर आप आनंद मैं हैं तो आप ज्यादा आनंद मैं बन जाएंगे अगर आप दुखी हैं तो आप ज्यादा दुखी हो जाएंगे अगर आप ध्यान लगाते हैं तो आप ज्यादा ध्यान माए हो जाएंगे अगर आप पागल हैं तो आप ज्यादा पागल हो जाएंगे चांद कोई खास गुण लाने की कोशिश नहीं कर रहा बस पानी उपर उठ रहा है उसकी वज़े से आपका अभी जो भी गुण है वो बढ़ जाता है तो इनसान के शरीर पर चांद और सूरज की विभिन स्थितियों का जबरदस्त असर होता है अगर हम इसके पूरे विस्तार में जाएं तो ये खुद में एक प्रक्रिया है जैसा मैंने कहा आम तोर पर लोग पानी पर पढ़ने वाले सिर्फ गुरुत्वी असर को देखते हैं न कि कमपन के असर को लेकिन आज ऐसे बहुत से शोध उपलब्ध हैं जो आपको बताते हैं कि अलग-अलग तरह के कमपन या अलग-अलग किस्म की ध्वनियों के प्रती पानी अलग-अलग तरीकों से प्रतिक्रिया देता है पता नहीं हमारे पास वो वीडियो है या नहीं है हमारे पास? क्या उसे चला सकते हैं? तो हम जिस तरह की ध्वनिया पैदा करते हैं, उसी के मुताबिक पानी अलग-अलग आकार, रूप और पैटर्न ले लेता है, जो विभिन ध्वनियों के लिए ज्यामितिक दृष्टी से बिल्कुल सही पैटर्न होता है और आपको पता है कि शेफिल यूनिवर्सिटी ने ये शोद कुछ साल पहले किया था, अब लोगों ने मुझे बताया कि नासा ने कुछ छापा है, जो बताता है कि उन्होंने सूर्य की ध्वनियों को रेकॉर्ड किया है, क्या आपने इसके बारे में सुना है? तो उस से स्पष्ट आउम की ध्वनिया रही है, तो ये चीजें हमारे लिए नई नहीं है, हमने इन चीजों पर गौर किया है, क्योंकि इस शरीर की हर कोशिका सूर्य से उर्जा प्राप्त करती है, आप इसे कई नाम दे सकते हैं, लेकिन वास्तव में, चाहे आप कोईला जलाएं, या आप डीजल या पेट्रोल जलाएं, या नूकलियर उर्जा, आप चाहे जो भी करें, असल में ये सब सौर उर्जा ही है, जो परिवर्तित होकर विभिन तरीकों से जमा हो गई है, है ना, अगर सूरज नहोता, तो यकीनन कोई हाइड्रोकार्बन भी नहीं होत कोई सवाली नहीं उठता है, तो हर चीज जो प्रकृती में हो रही है, जीवन के विभिन रूप, जो भी आकार और रूप ले रहे हैं, वो काफी हद तक इससे संबंधित हैं, कि पानी का कमपन कैसा है, आपके अंदर भी, आपके भीतर पानी किस तरह से कमपन कर रहा है, आ आप जो भी शारिरिक रूप और मानसिक रूप लेते हैं, वो काफी हद तक इसी पर निर्भर करता है, और आपका बहुत-बहुत शुक्रिया. झाल